विंध्य का द्वार कहा जाने वाला सतना न सिर्फ अपने सीमेंट उद्योग और खनिज संपदा के लिए बल्कि अपने गौरवशाली प्राचीन इतिहास की वजह से भी जाना जाता है। यहाँ की भूमि हजारों वर्ष के इतिहास को अपने दामन में छुपाए हुए है, जिन्हें बस हमें खोजने बस की ज़रूरत है। ऐसा ही एक इतिहास है देवगुना मंदिर समूह का। देवगुना मंदिर समूह तीन मंदिरों का एक ही चबूतरे पर स्थित समूह है, जो आज से लगभग 1100 वर्ष पुराना मंदिर समूह है। इस समूह का मुख्य मंदिर भगवान विष्णु को समर्पित है, जिसमें भगवान विष्णु की अद्भुत अलौकिक प्राचीन मूर्ति स्थापित है। मुख्य मंदिर के सामने ही चबूतरे में दोनों ओर दो लघु मंदिर बने हैं, जिनमें एक तरफ के मंदिर में शिवलिंग तथा दूसरी ओर भगवान गणेश की प्रतिमा स्थापित है। मुख्य मंदिर के एक गर्भगृह में भगवान विष्णु की भव्य एवं कलात्मक चतुर्भुजी प्रतिमा स्थापित है। भगवान विष्णु की मुख्य प्रतिमा के दाएं हाथ का कुछ भाग खंडित है, जबकि मूर्ति के बाएं हाथों में भगवान चक्र व शंख धारण किए हुए हैं। भगवान विष्णु की यह प्रतिमा मुकुट, कुंडल, मेखला, वैजयंती माला सहित सभी अलंकारों से अलंकृत है, जो इसके प्राचीन इतिहास और वास्तुकला का प्रदर्शन करती है। मंदिर के शिखर पर आमलक के नीचे गवाच के कीर्तिमुख का अंकन है। इसके अलावा मंदिर के चारों ओर सुंदर आकर्षक वास्तुकला का नमूना देखने को मिलेगा, जिसकी बनावट देख आप हैरान रह जाएंगे। पत्थर से निर्मित इस मंदिर में आज भी दर्जनों ऐसी अनोखी मूर्तियां आपको देखने को मिलेंगी, जो प्राचीन सभ्यता के गौरवशाली इतिहास को दर्शाती हैं। ग्रामीणों की माने तो प्रशासन की तरफ से इस मंदिर के संरक्षण को लेकर कुछ अहम कदम उठाने चाहिए, ताकि लोगों को इस मंदिर की जानकारी हो और इसे पर्यटक के नज़रिए से विकसित किया जा सके, ताकि प्राचीन धरोहर के साथ साथ ग्रामीणों का विकास भी इस मंदिर के द्वारा हो सके। देवगुना मंदिर समूह मध्य प्रदेश शासन के पुरातत्व अभिलेखागार एवं संग्रहालय मध्य प्रदेश भोपाल की देखभाल में है और समय समय पर आवश्यक कार्य यहाँ करवाए जाते हैं।